Hello friends, welcome to my channel. तो आज की इस वीडियो में मैं लेके आई हूँ आपके लिए बहुत ही खूबसूरत साड़ी है ये कॉटन ब्लेंड साड़ी है विथ copper jari border. और इसमें आप देख रहे हो शाइन भी बहुत अच्छा है। देखिए ये है जरी बॉर्डर जो है बहुत ही खूबसूरत है और ये बहुत अच्छा शाइन भी कर रहा है। देखिए और इसमें कलर भी जितने भी डाले गए हैं सब अच्छे से निखर के आते हैं। तो इसको मैं खोल के दिखा देती हूँ। देखिए साड़ी जितने भी साड़ी मैं बनाती हूँ सब में ब्लाउज़ के लिए लगभग एक मीटर कपड़ा मैं लेती हूँ। देखिए एक मीटर यहाँ से यहाँ एक मीटर कपड़ा है, दोनों तरफ सेम बॉर्डर डाले गए हैं। हालांकि इसमें जरी बॉर्डर था इसीलिए हैवी वर्क मैंने नहीं रखा, नहीं तो वो और ज़्यादा ब्रॉड हो उसका जो है बढ़ जाएगा। देखिए और ये जो है बूटी है बीच बीच में बॉर्डर में जो डिज़ाइन डाले गए हैं उसी से मैच करता हुआ बूटी भी है। यहाँ इस तरह से जो है मोड़ का मैंने पूरे बॉर्डर में एक जैसा रखा है और कलर कॉम्बिनेशन भी देख रहे हैं इस पर बहुत खूबसूरत लग रहा है। देखिए बॉर्डर से ही मैच करता हुआ फ्लावर भी डाला गया है। पूरा साड़ी सेम देखिए इस तरह से वर्क है। आप इसमें कलर कॉम्बिनेशन भी देख सकते हो। इसमें मैंने sky blue, green, yellow, sorry sky blue, green, red, orange ये सब मैंने इसमें रखा है। देखिए पूरा साड़ी सेम वर्क है। देखिए बूटी भी फुल साड़ी बूटी भी डाला गया है बीच के पार्ट में। आप देखिए सेम वर्क। अब मैं इसका आंचल भी आपको दिखा देती हूँ कि कैसा बना हुआ है। देखिए यहाँ तक मैंने बॉर्डर रखा है, वहाँ से एक मीटर पूरा जो है एक मीटर मैंने आंचल के लिए रखा हुआ है। नीचे आपको कॉपर का जरी बॉर्डर है, उसके बाद जितने भी आंचल मैं बनाती हूँ लगभग एक मीटर में मैं वर्क करती हूँ। जनरल जितने भी बनते हैं सारे साड़ी में एक मीटर जो होता है आंचल का वर्क होता है। ऊपर का बॉर्डर भी देख रहे हैं आप, नीचे के बॉर्डर से ही मैच करता हुआ डाला गया है जो जो काफ़ी अच्छे दिख रहे हैं। बीच के जो है सर्कल उस पर जो राम सीता है जी का बड़वाला का जो मैंने जो है फिगर डाला है वो भी अच्छे लग रहे हैं। इसमें मैंने ज़्यादा मूर्ति का जो है मूर्ति नहीं बनाई है, बस सेंटर में मैंने राम सीता का वरमाला ही डाला है। कोनों पे आप देख रहे हैं कमल का मैंने चारों कोनों पे कमल का मोटिव्स डाला है जो अच्छे लग रहे हैं देखने में। आप हल्के वर्क ही करो लेकिन ऐसा करो जो आपको दूर से भी दिखाई दे कि आंचल में बना हुआ है।
तो अच्छे लगेंगे देखने में। और नीचे की तरफ भी आप देख रहे हो कि मैंने कमल का ही आंचल से मैच करता हुआ डाला है, तो अच्छा लग रहा है देखने में। खूब ज़्यादा जो होता है ना महीन वर्क, आप जो भी वर्क करो बस इतना ध्यान रखिए कि वो दूर से देखने में जो है अच्छी लगे। तो इस तरह से देखिए पूरे किनारे में भी मैंने इसी तरह का डिज़ाइन डाले, डाला हुआ है, देख लीजिए पूरा में सेम ही है। और आंचल भी आप देख रहे हो दूर से भी देखने में बहुत खूबसूरत लग रहा है। तो उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो भी आपको अच्छा लगा होगा पिछले साड़ी वीडियो की तरह। अगर आपको ये साड़ी अच्छी लगी और या बनवानी है तो आप प्लीज़ मुझे कांटेक्ट कर सकते हो। कांटेक्ट नंबर जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है, तो आप वहाँ से कांटेक्ट कर सकते हो। तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरी वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और हाँ, कैसा लगा मुझे कमेंट करके कमेंट करना मत भूलिएगा। तो पूरे वीडियो में मेरे साथ बने रहने के लिए थैंक यू सो मच.